दोस्तों, क्या आप YouTube पर video अपलोड करने के बाद आपके video पर views नहीं आ रहा है? दोस्तों, आप पहले कभी सुना है कि YouTube पर video अपलोड करने के साथ ही साथ तीन settings On करना पड़ता है? अगर दोस्तों आपने नहीं सुना है तो इस video को शुरू से एंड तक देखिए। और दोस्तों, आपके माइंड में जो सवाल होता है कि आपके माइंड में जरूर ये सवाल हो सकता है कि आप तो मेरे जैसी एक न्यू क्रिएटर से, बिल्कुल ही नहीं, क्योंकि मेरा और एक चैनल है, इस video के डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। इस चैनल से मेरा अच्छा खासा अर्निंग हो रहा है। तो दोस्तों, video अपलोड करने के साथ ही साथ क्या ये तीन settings On करना पड़ता है, आज के इस video में आप लोग को स्क्रीन रिकॉर्ड के माध्यम से लाइव दिखाने वाला हूं कि क्या ये तीन settings होता है और ये तीनों settings से क्या क्या काम करता है। अगर भाई आप ये तीन सेटिंग्स साथ में On करते हो तो डेफिनेटली आपके video में views जरूर आएंगे, क्योंकि ये तीनों settings सबसे मेन होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। Video शुरू करने से पहले मेरा एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं फेक video मेरे चैनल पर कभी भी अपलोड नहीं करता हूं। तो चलिए मैं स्क्रीन रिकॉर्ड On करता हूं और आप स्क्रीन पर ज़रूर फॉलो कीजिए। तो मैंने स्क्रीन रिकॉर्ड On कर लिया है। उसके बाद दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं कि क्या ये तीन settings है। Video शुरू से एंड तक देखिए और उसके बाद दोस्तों जो भी राय है, जो भी आपका सुझाव है, इस video के कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताना है। तो मैंने तो स्क्रीन रिकॉर्ड On कर दिया है। उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। चलिए मैंने क्रोम ब्राउजर ओपन कर लिया है। उसके बाद दोस्तों सर्च बार में सिंपली आपको टाइप करना है studio dot YouTube dot com. मैंने टाइप करता हूँ studio dot YouTube dot com. इसके बाद सिंपल सा सर्च करना है। सर्च जैसे आप करेंगे तो आपको ज़रूर पता होगा कि ये जो डैशबोर्ड है ओपन होने में थोड़ा बहुत टाइम लग सकता है। तो यहाँ आप देख सकते हो कि ये मतलब बिल्कुल ओपन हो चुका है। इसके बाद दोस्तों अगर आपने क्रोम ब्राउज़र से कोई video अपलोड नहीं किया है तो भाई मैं आपसे ये सजेस्ट करता हूँ कि आप क्रोम ब्राउज़र से video अपलोड कीजिए। YouTube ऐप से और क्रोम ब्राउज़र से video अपलोड करना बहुत ही अंतर होता है, यानी कि क्रोम ब्राउज़र से अगर आप video अपलोड करोगे तो बहुत ही मतलब बेनिफिट मिलता है। तो यहाँ दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये आइकन पर क्लिक करना है, जो video अपलोड करने के जो एरो आइकन है इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। चलिए मैं क्लिक करता हूँ और एक मैं डेमो एक video अपलोड करके और ये तीनों settings On करके आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूँ कि ये तीनों settings आखिर आपने On नहीं किया है तो आपके video पर डेफिनेटली कभी भी views नहीं आएंगे। तो यहाँ आप देख सकते हो कि ये जो मतलब सिलेक्ट जो फाइल है इस फाइल पर क्लिक करना है और उसके बाद video अपलोड करना है, जो भी video आपके पास अवेलेबल है। मैं एक डेमो video अपलोड करके आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ फाइल है, जो भी video अपलोड करना है आप अपलोड कर लीजिए। चलिए मैं एक छोटा सा video अपलोड कर लेता हूँ।
तो यहाँ आप देख सकते हो कि video जो है अपलोड हो रहा है। इसमें मैं ना ही आ, मतलब टाइटल डालूंगा, ना ही थंबनेल सेट करूंगा, कुछ भी नहीं करूंगा मैं। मैं सिंपली ये तीनों settings के बारे में दिखाने वाला हूँ। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए प्लेलिस्ट है और यहाँ थंबनेल वगैरह यहाँ मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ थंबनेल आप सेट करना है आपको। उसके बाद नीचे ये प्लेलिस्ट इस बॉक्स पर क्लिक करके प्लेलिस्ट जो है सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों नीचे एक ऑप्शंस आप देख सकते हैं जैसे कि शो मोर, यहाँ आप देख सकते हैं, मैं ज़रा हाईलाइट करता हूँ। शो मोर ऑप्शंस पर क्लिक करना है। चलिए मैं क्लिक करता हूँ। दोस्तों जैसे इस ऑप्शंस पर क्लिक करेंगे उसके बाद नीचे और भी ऑप्शंस आप देख सकते हो। तो सबसे पहले तो काफ़ी लोग इसमें वही गलती करते हैं जो settings है, settings की जगह आ चुका है। यहाँ देखिए पेड पेड प्रमोशन, अगर आपकी video पेड प्रमोशन है तो दोस्तों इस बॉक्स पर टिक मार्क ऐड करना है, अदरवाइज टिक मार्क नहीं ऐड करना है। लेकिन अगर आप एक न्यू क्रिएटर्स हैं तो आपकी video तो कभी भी पेड पेड प्रमोशन वाला video नहीं होता है। उसके बाद दोस्तों सबसे मेन जो तीन settings है ये अभी भी बाकी है। नीचे आना है तो दोस्तों ये यहाँ एक ऑप्शन देखिए ऑटोमेटिक देखिए चैप्टर्स, और यहाँ देखिए मोर, मैं आपको हाईलाइट करके दिखाता हूँ। ये जो टिक मार्क है ये टिक मार्क आपको क्या करना है कि ये टिक मार्क हमेशा या सिलेक्ट रहना चाहिए। नीचे और एक ऑप्शन आप देख सकते हो, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि अलाउ, यहाँ मैं हाईलाइट करता हूँ, अलाउ ऑटोमेटिक प्लेस, यानी कि दोस्तों अलाउ ऑटोमेटिक प्लेस ये मतलब सब मतलब बराबर ये हर एक टाइम ये मतलब अवेलेबल होना चाहिए, यानी कि ये टिक मार्क सब मतलब यहाँ ऐड रहना चाहिए। उसके बाद दोस्तों ये अभी भी मेन जो settings है ये अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। उसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। दोस्तों मेन जो settings है आ चुका है और यहाँ सबसे मेन जो important settings है ये तीनों settings यही से करना है। उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरे video को लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए और channel में आए तो channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ। तो दोस्तों मैं यहाँ हाईलाइट करके आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूँ, जैसे कि लैंग्वेज यहाँ आप देख सकते हो, लैंग्वेज एंड कैप्शन, यहाँ देखिए सर्टिफिकेशन। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि दोस्तों सबसे पहले एक एक settings के बारे में मैं बात करने वाला हूँ कि किस settings का क्या फ़ायदा होता है। अगर आप फ़ायदा नहीं जानते हो तो आप ये settings शायद On नहीं करते हो। सबसे पहले तो दोस्तों मैं ये बात करना चाहता हूँ कि यह जो है जैसे कि video लैंग्वेज, video लैंग्वेज से क्या होता है, काफ़ी लोग आज तक तो ये पता ही नहीं कि video लैंग्वेज क्या होता है और video लैंग्वेज सिलेक्ट करने से क्या फ़ायदा मिलता है और क्या लॉस होता है। मैं आपको बता दूं video लैंग्वेज सिलेक्ट करने से होता क्या है। मान लीजिए आप video पर जो कंटेंट आप क्रिएट करते हो उस कंटेंट पर आपने हिंदी लैंग्वेज इस्तेमाल किया है और आपने यहाँ कोई लैंग्वेज चूज नहीं किया है, तो YouTube की जो एल्गोरिदम होता है, YouTube की जो सिस्टम होता है, जो सैटेलाइट होता है, सैटेलाइट को, सैटेलाइट को थोड़ी ना पता होता है कि आप किस लैंग्वेज पर video अपलोड कर रहे हो। अगर आपने यहाँ लैंग्वेज चूज़ करते हो जैसे कि हिंदी या इंग्लिश, तो जो चूज़ करते हैं जो लैंग्वेज उसी के हिसाब से YouTube की जो एल्गोरिदम है, एल्गोरिदम ने ऑडियंस के सामने video पहुंचाने का काम करता है। अगर आपने हिंदी चूज़ किया है तो हिंदी वालों के सामने आपके video जो है रिकमेंड करता है। आपने यहाँ कोई लैंग्वेज चूज़ नहीं किया है और आपने इस video के अंदर हिंदी में बात किया है और किसी एक इंग्लिश वाले के सामने आपने आपकी जो video है YouTube ने रिकमेंड किया है, तो क्या इंग्लिश वालों ने आपकी जो हिंदी भाषा है कभी समझ पाएंगे? बिल्कुल ही नहीं। इसलिए दोस्तों ये जो लैंग्वेज है आपको सेट करना सबसे फर्स्ट मैंडेटरी है। उसके बाद दोस्तों मैं और आपको मैं दिखाता हूँ कि जब से मेन जो important settings है अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए एक ऑप्शन है जैसे कि कैप्शन सर्टिफिकेशन, ये यहाँ मतलब चर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद दोस्तों यहाँ नीचे आना है तो यहाँ सबसे मेन जो सेटिंग है आपको मैं दिखाता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ देखिए लाइसेंस और यहाँ देखिए डिस्ट्रीब्यूशन, तो इसमें भी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों यहाँ आपको मैं बता दूं कि दोस्तों यहाँ सबसे मेन जो सबसे टॉप जो सबसे नंबर वन जो settings है यही है, मैं आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ। यहाँ देखिए कैटेगरी, कैटेगरी के अंदर क्या क्या है और यही सिलेक्ट करने से क्या फ़ायदा मिलता है और क्या लॉस होता है। तो दोस्तों देखिए चलिए मैं ये कैंसिल करता हूँ हाईलाइट जो है और ये कैटेगरी जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इस ऑप्शंस पर क्लिक करता हूँ। दोस्तों अगर आप बिल्कुल एक न्यू क्रिएटर्स है और आप video अपलोड करने के बाद आपके video पर बिल्कुल views नहीं आ रहा है, तो दोस्तों मैं सजेस्ट आपको वही करना चाहता हूं कि दोस्तों यहाँ कोई कैटेगरी चूज नहीं करना है, यानी कि ब्लैंक छोड़ देना है और उसके बाद दोस्तों आप video अपलोड करते जाना है। जब देखते हो कि मतलब मान लीजिए आप चार पांच तरीके की video अपलोड किया है और जिस तरीके से की video में मतलब जिस टाइप की video में views ज़्यादा आ रहा है उसी टॉपिक पकड़ के उसी टॉपिक के ऊपर video अपलोड करना है। और ये जो टॉपिक है किस टॉपिक के ऊपर आ रहा है यानी कि किस कैटेगरी में आ रहा है उसके बाद कैटेगरी आपको चूज़ करना है। अगर आपने लगभग सौ से डेढ़ सौ video अपलोड कर चुके हैं तो उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि दोस्तों यहाँ जो मतलब मेन कैटेगरी होता है आपके रिलेटेड वही कैटेगरी आपको चूज़ करना है। जैसे कि मैं YouTube related tips and tricks देता हूं तो मैंने साइंस एंड टेक्नोलॉजी चूज़ किया है। तो दोस्तों यहाँ मतलब उल्टा सीधा सिलेक्ट करने से होता क्या है मैं आपको बता दूं। मान लीजिए आपने गेमिंग video अपलोड करते हो और आपने चूज़ किया है पीपल एंड ब्लॉग, तो जब आप गेमिंग video अपलोड करते हो तो YouTube ने क्या करता है कि पीपल एंड ब्लॉग, यानी कि जो लोग ब्लॉग video देखने में इंटरेस्टेड है उन लोगों के सामने YouTube ने ये video रिकमेंड करता है। तो क्या गेमिंग video ब्लॉग वाले जो लोग देखते हैं क्या पसंद करेगा? कभी नहीं। इसलिए दोस्तों भाई ये सबसे मेन settings होता है और इसी के ऊपर YouTube की जो एल्गोरिदम है, एल्गोरिदम के साथ ये सेट होता है या कनेक्ट होता है। जब आप video अपलोड करते हो तो साथ ही साथ YouTube की जो एल्गोरिदम है, एल्गोरिदम को एक सिग्नल चला जाता है और उसके बाद YouTube ने वही सही ऑडियंस के सामने आपकी video रिकमेंड करता है। यह है दोस्तों settings, सबसे मेन जो settings है यह है settings है। और ये settings कभी भी आप बोल कर दोस्तों, मतलब ये settings कभी भी आप भूल कर छोड़ना नहीं, settings On करना है। और दोस्तों यहाँ आप देखिए, जैसे कि यहाँ देखिए बाकी जो settings है मतलब सब कुछ नॉर्मल है, इसमें सेट अगर आप नहीं करोगे तो भी चलेगा। तो, तो दोस्तों ये जो settings आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया है, शायद किसी यूट्यूबर्स ने इतना मतलब काश की तरह क्लियर नहीं बताते होंगे। तो दोस्तों अगर आपको video पसंद आए तो video को जरूर लाइक कीजिए और चैनल में नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। और मुझे लगता है कि एक छोटा सा अपडेट आप लोगों को मैंने दिया है, तो video कैसा लगा है जरूर आपकी जो भी राय है इस video के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट किसी अनदर video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।